नमस्कर दोस्तों, सौगा थे आपका Pharma Roks की YouTube एजिविकिस्टने चनल में आज की उडिल लेक्चर में हम डेटेल में स्टेडी करेंगे वज़ाइनल इंफेक्शन के बारे में सेकंड सिखेंगे उसके सिम्टम्स होगी रखिया, कौन सी रीजन से ये प्रब्लेम हो सकती है, डायकनोसिज उसका कैसे हो सकता है, ट्रीटमेंट के क्या लग-लग ओप्सन से और कौन सी दवाई या या यूज होती है, ये ब्रब्लेम को स्वॉल करने के लिए हैं, तो ऐसे ही डीटल में सिखना है बहुँ सारी दव़बा यू के बरे में बीमार के बरे में तौप मेडिस सिं कूर्स को जोईन कर सकते हैं फार्मा रोक्स के बोपर तो ये कूर्स को जोईन करने के लिए आप हमें WhatsApp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application को डाउनलोड कर सकते हैं मिल जाएगी तो बात है topic प्योर समझते हैं वजाइनल infections के बारे में और cover करते हैं यह सब अलग अलग topics तो सबसे पहले उसके basic आप समझे तो जो वजाइनल infection होता है उसको हम योनी में infection होना भी कहते हैं और यह problem के अंदर होता यह है कि आपकी वजाइना या फिर जो वुल्व होता क्यों है और symptom से गिरा उसके अंदर क्या develop होते हैं और जिससे routine जो आपका काफी effect होता है अगर यह problem होती है तो सबसे पहले उसके अंदर हम symptom देखे तो वजाइना में जो वह सूजन आ जाती है मलब कि inflammation देखने को मिलता है वजाइना के अंदर तो यहाँ पे आप देख जिसकी वहाँ पे आपको itching भी होती है कि जो वजाइनल एरिया है वहाँ पे आपको itching होती है खुजली वगेरा होती है तो continuous itching होती रहती है उसके करण पे काफी ज़्यादा discomfort जो आप फिल करते हैं तीसरा symptom हम देखे तो redness हो जाती है वजाइनल एरिया के अंदर या फिर जो वुल्वा का जो एरिया होता है वहाँ पे जो वह रेडनेस देखने को मिलती है चौधा symptoms यह होता है कि जब भी आप वहाँ पे टच करते है तो आपको काफी ज़्यादा दर्ध होता है और burning sensation जैसा भी कई बार जो फिल होता है मनलब कि जब भी टच करते तो दर्ध होता है फिर sourness डेवलफ होती है वज़ाइने के अंदर कि यहाँ पे जो आप डायग्राम में देख रहे है इस तरह से condition produce होती है कि जिसको हम वज़ाइनल sourness कहते है और इसके गरण जो है वह काफी ज़्यादा discomfort जो फिल होता है फिर वज़ाइनल discharge आने लगता है वो डिस्चार ज लगता है फिर इसारा से आप देखो कि पूर ओर डिस्चार होता है वह इस तरह से देखने को मिलता है जिसको हम कहते हैं कि दही ज़ेसा वजाने लगता है फिर इस तरह से पहर में जो आप आने लगता है फिर जब भी intercourse coperte अ currently कॉफा इस thief का दॉता है उसके संक ही टर्विं के बाद भी काफी ज़्यादा painful condition produce होती है फिर जब urination के लिए जाते हैं या फिर urine pass करते हैं उस वक्त जो है आपको दर्द होता है फिर एक symptom ये develop होता है कि burning sensation फिल होता है आपके वज़एना के अंदर या फिर उसके आसपास के एरिया में फिर जो pelvic area जो होता है वहाँ पे specially ज़ए वह काफी ज़दा दर्द होता है जिसको हम lower abdomen का region कहते है वहाँ पे भी ज़ए वह दर्द फिल होता है next symptom हम देखे तो यब ये problem होता है तो उसके करण क्यों होता है कि आपके body के अंदर weakness आजाती है और आकरी कई बार कुछ लोगों को nausea vomiting जैसा भी फिल करता है जैसे कि उल्टी हो जाने जी घबराना जैसे symptoms ये वो देखने को मिलते है कि जब भी किसी को vaginal infection होता है अब समझना है सबसे पहले reasons के बारे में कि कौन से इस reasons है कि जिसके करण ये problem हो सकते है तो पहला reason हम यहाँ पे हम देखे तो जो फूग आती है कि जिसका नाम है candida या फिर yeast करके जो फूग आती है उसकी जब growth होती है तो उसके करण भी ये problem हो सकता है फिर second हम reason देखे तो उसी area के अंदर समझे कि bacteria के growth हो रही है तो bacteria के करण भी bacterial vaginosis इसके condition produce होती है वो भी एक type का vaginal infection ही है फिर तीसरा हम reason देखे तो वो है parasitic infection तो parasite जैसे की tricomonas होते हैं उनके करण भी ये vaginal infection जो आपको हो सकता है चौथा है reason virus कि जिसका नाम है harpes simplex virus कि जिसको सौट में हम HSV भी कहते हैं HSV के करण ये problem हो सकती है फिर अगर कोई personal hygiene नहीं रखता मतलब कि proper आप साप सफ़ाई नहीं रखते तो भी ये problem जो आपको हो सकती है फिर छटा reason हम देखे कि आपका जो partner है वो समझे कि infected है और उसके साथ कोई sexual activity वेगेरा होती है तो भी आपको ये infection जो हो सकता है फिर अगर public toilet का use करना हुआ है या फिर ज़्यादा आपको public toilet यूज करने पड़ते है बार बार public toilet का use करना होता है तो भी आपको ये infection जो वहाँ से लग सकता है और अगर history है आपकी urinated rag infection के कि past में आपको UTI हुआ था तो आगे जाके जो आपको vaginal infection भी हो सकता है फिर एक और एक फूग आती है जिसका नाम है candida albicans जिसके करन ये problem produce उतक जिसको monilial vaginitis कहते है कि जिसके अंदर specially जो vaginal area होता है वहाँ पे जो वह सूजन आ जाती है तो ये सब अलगलग reason से तो अब आपको next क्या करना है कि उसका diagnosis करना है अच्छे से कि diagnosis से हमें ये पता चलता है कि exact reason क्या है तो reason find out करने के लिए सबसे पहले patient के medical history चेक करना ज़रूरी है proper जो उसका patient counseling होना चाहिए कि जिससे पता चलता है कि कौन से reason से ये problem हो रही है कि जैसे कि आप भी हमने जो reasons वगरा discuss किया symptoms वगरा आप उसके साथ proper discuss करते हैं तो आपको एक proper reason पता चल सकता है कि जैसे diagnosis होती है second physical examination भी आप पे जरूरी बनता है कि जैसे पता चले कि कहाँ पे patient को pain हो रहा है abdominal area में काफे pain हो रहा है नहीं तो जैसे आपको एक पता चलेगा निदान हो सकता है फिर sign and symptoms के basis पे भी diagnosis हो सकते कि patient के symptoms क्या है वो जब आप उसका proper patient counseling करते हैं तो उस वक्त पता चलता है चोथा blood and urine test यहाँ पे करना काफी जरूरी बनता है कि जैसे आप जो यह वो proper diagnosis कर पाओ फिर जरूरत पढ़ने पे आगे vaginal swab test करना जरूरी पढ़ता है आपे कि जिसको vaginal secretion test भी कहा जता है कि जिससे कौन से microorganism के करन यह problem हो रही कि चाहे bacteria से हो रही है virus से हो रही है या फिर किसी food के करन हो रहा है तो proper आपको एक पता चलेगा कि आगे जाके उसका culture test भी करवा सकते कि जिससे exact microorganism की पता चल दी है ultrasound scan भी आप एक जरूरी बनता है कई बार कि जिससे पता चले कि condition अभी कैसी है कि आगे आगे भी infections कई बार फैलता है कि वज़ए ना से फिर आगे uterus और pelvic area में भी यह infection जिवा फैल सकता है तो उसको रोकने के लिए proper diagnosis होना जरूरी है उसके बास जिवाब अलग-अलग treatment कर सकते हैं तो अब treatment के options हम देखते हैं तो सबसे पहले यह problem को solve करने के लिए अलग-अलग treatment के options हमारे पास available है तो उसमेंसे पहला option हम देखे तो वो है Hazinal Hyzen Wash कि जैसे आप आप देख सकते हैं कि VWAS करके एक product आती है IntiWAS करके एक product आता है तो यह product जो आपको सिर्फ week में एक ही बार use करना चाहिए because Hazinal PHBS is a maintain रहे और एक proper hyzen condition जवाब maintain करो दिया नहीं रखना है कि उसको daily ज्यादा तर आप यूज ना करो, excessive यूज ना करो सिर्फ week में एक ही बार use करोगे तो भी enough रहेगा second है आपको proper personal hyzen रखनी है तो जब आप daily नहाते हैं तो नहाते हैं वक्त पानी के अंदर कोई भी antiseptic fluid जो आप mix कर सकते हैं जैसे कि आप detol है, cellon है Apollo Pharmacy का antiseptic liquid आता है तो वो डाल के आप जो proper वो area को wash कर सकते हैं clean कर सकते हैं, कि जिससे जो personal hyzen जो आपकी अच्छी रहे फिर अब बात आते हैं अलग-अलग medications के ते, जिसके अंदर alopathy के हमारे पास option है कि जिसके अंदर antibiotic, antifungal, antiparasetic drug और जिस reason से यह हुआ है उसके according to यह दवाईया use की जाती है, alopathy के अंदर फिर herbal के options रहते हैं, homeopathy unani medicines के भी options हमारे पास हैं, और यह सभी दवाईया अलग-अलग form में available होते हैं, जैसे के tablet भी उसके available होते हैं, jail cream suppositories वगेरा available होते हैं उसके बारे में जानते हैं, detail में तो सबसे पहला जो product है, वो है Candida, Candida VCL करके यह product है कि जिसको हम vaginal suppositories के category में include करते हैं, तो यह जो tech का जो course होता है यहाँ पर आप देख सकते हैं, तीन suppository आती है, packing के अंदर, तो यहाँ पर जो options discuss कर रहे हैं, उसमें आपको दियान यह रखना है, कि इन में से कोई 1, 2 या फिर 3 जितने option जो combination में use किया जा सकते हैं, यह सभी को use नहीं करना है, second जो option है, वो है Candida, Candid CL की जो gel आती है, तो इसमें कहाँ कि अगर कोई tablet use नहीं कर पाथा, वर्जैनल tablet, तो इसके लिए यह second option रहता है, कि आप उसके gel वगेरा use कर सकते हैं, और यह दिन में 2 या 3 बार यह वो apply करना होता है तीसरा option हम देखिए, तो Clindamycin का, के capsules वगेराते हैं, कि जैसे कि आपने उसके suppositories के option देखें, फिर उसके gel के option देखिए, उससे रहा से यह तीसरा option है उसी के अंदर उसके capsules का, तो वो capsules 150 से 300 mg के strength में use किये जा सकते हैं, दिन में 4 बार, मतलब कि आपको यह 300 mg के capsule है, वो दिन में 2 या 3 बार जी वो patient ले सकते हैं, पर medicine का, कि अगर reason आपको bacteria के करण हो रहा है यह problem, parasitic infection के करण यह problem हुआ है, तो इसवक्त यह combination काफी अच्छा रहता है, और यह एक tablet दिन में, एक बार या फिर दिन में, दो बार patient यूस करता है, और ध्यान यह रखना होता है, कि 2 tablets के बीच में, at least 6 या 8 गंटे का time interval रखना यहाँ पर जरूरी रहता है पांच वह option है, लीवो फ्लॉक्स इनका, कि अगर वज़ाइनल burning sensations भी है, urine pass करते वक्त भी जलन हो रहा है, और साथ में यह सभी symptoms है आपको, तो उस वक्त यह medication लेना काफी जरूरी बनता है antibiotics के अंदर, कि जिससे यह problem जो आपका solve हो और उसके dose के हम बात करें, तो एक tablet जो है वो patient दिन में, एक बार या फिर दो बार या फिर दो बार यूज़ कर सकता है next option है, बीटा डिन का कि जिसका paceries available होती है जो वज़ाइना में insert करनी होती है और हर रात को एक suppository या फिर जो paceries है वो आपको insert करनी होती है, और ध्यान ये रखना है कि एक ही बार यूज़ करना है दिन में, कि जाए आप दिन में रखते हैं vaginal cavity के अंदर, या फिर रात में, उसका high dose में कभी भी यूज़ ना करें, अगर आप उसके paceries यूज़ नहीं कर पाते हैं, तो externally apply करने के लिए उसका ointment be available है, जिसको povid on iodine ointment कहते हैं कि जो 5% के strength के अंदर available होता है next option हम देखे तो वो है IV का, कि अगर कोई patient tablets नहीं ले पाता, gel वगेरा भी नहीं ले पाता उसको suit नहीं होती, तो injection के जो option रहते हैं, कि जिसका dose रहता है, एक से लिकर 2 ग्राम जितना IV या फिर IM जितना रहता है पर डे की इसाब से पर जब भी आप उसको IV में लगाओ तो dilute करना जो है, वो जरूरी बनता है आठवा option बनता है augmenting का, कि जिसके अंदर amoxicillin and potassium clevolanate है और यह injection सिर्फ और सिर्फ IV से लगाए जाता है, वो भी dilution के साथ कि proper dilute करने के बाद ही अब उसको जो IV में लगा सकते हैं, उसका dose रहता है 0.25 से 1 ग्राम जितना दिन में 3 बार next option है, वो है उसके tablets का कि augmenting के अंदर जो content है उसके tablet साथ है, जैसे कि clevum 625 करके हैं तो एक tablet patient दिन में 2 बार या फिर 3 बार जो ले सकता है तो यहां तक जो हमने options देखे वो थी antibiotics के अब आगे option से वो है antifungal medications के, कि जिसके अंदर fluconazol काफी famous है जिसका 150 mg का formulation है, वो किस तरह से लेना होता है, वो मैं आपको संजाता हूँ कि यह जो है, सिर्फ एक tablet दी जाती है, blister के अंदर तो यह per week का course रहता है कि एक week में यह एक ही tablet लेनी होती है उससे ज्यादा tablets लेने से आपको sad effects हो सकती है second है, अगर fluconazol कोई नहीं ले पाता, तो उसके लिए उसका दूसरा option available रहता है eatraconazol का तो eatraconazol के यहाँ पर capsules available है कि जो दिन में एक ही बार लेने होते है और इसका जो course रहता है वो ज़्यादा से ज़्यादा 7 दिन का होता है 7 दिन से ज़्यादा उसको use ना करे next है clotri mazol का, कि यह काफी एक famous medication है, vaginal infections को trick करने के लिए, तो उसका एक marketer formulation देख सकते हैं, हम Candid V6 करके, तो यह जो है vaginal tablets है, कि जिसको रात में रखनी होती है, vaginal के अंदर और इसके course के हम बात करें, तो proper 6 दिन का रहता है, इसलिए आप यहाँ पर उसका packing में भी देखो तो total आपको 6 जो वो tablets दी हुई होती है, अगर यह suit नहीं होता, तो उसका दूसरा option available है, combination के अंदर कि जिसके suppositories आती है, clindamycin के साथ combination में, और यह 7 suppositories आती है, तो यह जो course बनता है, वो 7 दिन का रहता है इसी के साथ एक और combination बनता है, कि जिसके अंदर clindamycin भी है, clotrimazole भी है और tinidazole भी है, मनलब कि antifungal medication भी आजाती है antibacterial भी आजाती है, और antiparacetic यह तीनों medicines का यह combination रहता है, कि अगर कोई exact reason पता नहीं चल रहा है infection का, तो इस वक्त यह cleanse and fought tablet यूज करके भी यह problem solve की जा सकती है फिर, अगर कोई tablet या फिर capsules या फिर vaginal suppositories यूज नहीं कर बाद, उसके लिए VGL का option रहता है candid का, कि जो clotrimazole के vaginal gel वगेरा है तो यह भी patient जो अपलाई कर सकता है, दिन में, दो या गोनाजल का, कि सर्टा गोनाजल की यह vaginal tablets आते हैं, और सिर्फ एक ही बार इसको use करना होता है और अगर repeat किया जाए तो 15 दिन या फिर, एक मेने के बाद ही उसको वापस use करना होता है, इसी दरह से second option है, single dose therapy के अंदर phanty गोनाजल का, कि उसके जो एक tablets जो आते हैं वो जो है, पेसंट जो रात में insert करता है, वजज़एना के अंदर फिर next है, अब anti-parasitic medications में हम देखे तो metronidazol एक काफी famous medication है, कि जिसके एक tablet दिन में एक बार या फिर, दो बार patient use कर सकता है second, उसके gel भी available होते हैं, कोई tablet नहीं ले पादा, तो उसके gel भी use कर सकता है, कि जो रात में आप जो apply कर सकते हैं फिर norflogs और tinidazol के tablets का combination यहाँ पे, कि जो norflogs TZ करके हैं कि एक tablet दिन में एक बार या फिर दो बार use की जा सकती है अब बात करते हैं, हरबल्स के अंदर तो हरबल में हिमाल या वी जेल जो है, वो सबसे अच्छा option है कि एलोफेदिक भी आपने try कर ली फिर antifungal भी try कर ली सभी तरह के medication आपने try कर रहे हैं, फिर भी ठीक नहीं हो रहा है तो आपके पास यह option है और यह सबसे best option है, सबसे पहले दो या फिर तीन बार vaginal cavity के अंदर और बाहर जो है अपलाई कर सकते हैं next option है उसके tablets का कि हिमालिया के लुकॉल करके जो tablet आते है कि जो specially leucoria का problem होता है vaginal infection के दोरान तो इसको ठीक करने में मदद करते कि आपको बार बार leucoria हो रहा है vaginal infection के करण तो ये tablet दिन में एक बार या फिर दो बार आप ले सकते हैं उसे दिरा से अगर tablet नहीं ले पारते तो उसके syrup का भी option रहता है कि 5 ml जितना syrup जो पेसन दिन में दो या फिर तीन बार ले सकता है फिर next option है फैमी फॉर्ट करके tablet साधी है चरक फार्मा का तो एक tablet दिन में एक बार या फिर दो बार ले सकते हैं कि जिससे ये problem आपका solar कि जिससे आप leucol tablet यूज़ करते हैं उसके alternative में ये medication आप यूज़ कर सकते हैं फिर SBL का bio combination 13 करके एक product आती है homeopathics के अंदर कि जो leucol या और वज़नल इंफेक्शन के जो symptom से उसको ठीक करने में जो वो मदद करता है और आखरी option हम यहाँ पे देखे तो यूनानी medicine का है कि माज़न मोचरस करके आता है और माज़न सूपारी पाक करके आता है कि जो दोनों में से कोई भी एक ले सकते हैं कि 5 से 10 ग्राम जितना लेना होता है आपको milk के साथ उसको mix करके जो वो पीना होता है तो ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे WhatsApp पे भी जोइन हो सकते हैं ऐसे वीडियोस को WhatsApp पे भी आप share कर सकते हैं अलग-अलग groups के अंदर और Medicine Course को जोइन करने के लिए आप हमे WhatsApp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application को डाउनलोड कर सकते हैं तो बहुत सारे से वीडियोस आप access कर पाऊगे Medicine Course के अंदर तो जोइन कर सकते हमें WhatsApp पे या फिर हमारी mobile application को डाउनलोड कर सकते हैं Link description box में मिल जाएगी तो गुद लग और बेस्ट